भारतीय अंतरिक्ष एजेंसी की उस कामयाबी की जिसने पूरे देश को गर्व करने का मौका दिया है। भारतीय अंतरिक्ष एजेंसी अपनी महत्वाकांक्षी Space mission Chandrayaan two को लॉन्च करने जा रहा है। ISRO का ये ड्रीम प्रोजेक्ट है और भारत के साथ साथ पूरी दुनिया की निगाह इस बात पर लगी हुई है। चंद्रयान टू की सफल लॉन्चिंग के बाद चांद के दक्षिणी ध्रुव पर चंद्रयान टू के लैंड करने में करीब दो महीने का वक्त लगेगा। mission सफल रहा तो चंद्रयान टू के छह सितंबर को चांद की सतह पर उतरने की संभावना है। चंद्रयान टू mission की खास बात यह है कि इस बार ये चांद की सतह पर उतरेगा। दो हज़ार आठ में लॉन्च हुआ चंद्रयान वन चंद्रमा की कक्षा में गया जरूर था, लेकिन वो चंद्रमा पर उतरा नहीं था। चंद्रयान टू mission पर कुल नौ सौ अठहत्तर करोड़ रुपए की लागत आई है। करीब एक दशक पहले चंद्रयान वन ने चांद की सतह पर पानी की खोज की थी, जो बड़ी उपलब्धि थी। चंद्रयान टू चांद के दक्षिणी ध्रुव पर उतरेगा, जहां उम्मीद है कि अधिक मात्रा में पानी मिल सकता है। चंद्रयान टू mission के तहत चांद की सतह पर एक रोवर को उतारा जाएगा, जो आधुनिक उपकरणों से लैस होगा। रोवर चांद की मिट्टी का विश्लेषण करेगा और उसमें मिनरल्स के साथ साथ हीलियम थ्री गैस की संभावना को भी तलाशेगा, जो भविष्य में ऊर्जा का संभावित स्रोत हो सकता है। चंद्रयान टू पर कुल चौदह पेलोड होंगे, जिनमें तेरह भारतीय और एक नासा का पेलोड है। आर्बिटर पर आठ, लैंडर पर चार और रोवर पर दो पेलोड होंगे। चंद्रयान टू के तीन हिस्से हैं, आर्बिटर, लैंडर और रोवर। इनका वजन कुल तीन दशमलव आठ टन है। पंद्रह जुलाई को लॉन्चिंग के बाद छह सितंबर को चंद्रयान की चांद की सतह पर उतरने की उम्मीद है। वहां लैंडर और रोवर चौदह दिनों तक एक्टिव रहेंगे। आर्बिटर एक साल तक एक्टिव रहेगा और चांद की कक्षा में चक्कर लगाता रहेगा। भारत का mission चंद्रयान दो भारतीयों के लिए गर्व करने का mission है। सिर्फ भारत ही नहीं, पूरी दुनिया की निगाहें इस पर टिकी होंगी, लिहाजा आज तक भी इस पर अपनी नजर बनाए हुए है। आज तक संवाददाता ग्राउंड जीरो पर मौजूद हैं, जहां से चंद्रयान टू mission लॉन्च होना है। ये रिपोर्ट देखिए।
चंद्रयान दो अपने आप में खास है। क्यों खास है? इसलिए खास है क्योंकि भारत पहली दफ़ा चंद्रमा की सतह पर रोवर उतारने जा रहा है। अगर इस पूरे अभियान की बात करें तो चंद्रयान टू में तीन चीज़ें हैं। सबसे बड़ी चीज़ ये है कि उसमें एक आर्बिटर होगा। आर्बिटर यानी वो यान जो चंद्रमा के चारों तरफ घूमेगा, और जब चंद्रमा के चारों तरफ घूमेगा तब वहाँ से एक लैंडर निकलेगा। लैंडर मतलब वो यान जो चंद्रमा पर उतरेगा, यानी सॉफ्ट लैंडिंग होनी है। और चंद्रमा पर सॉफ्ट लैंडिंग करानी आसान नहीं है क्योंकि चंद्रमा पर वायुमंडल नहीं है। वायुमंडल नहीं है लिहाजा पैराशूट के जरिए उसकी लैंडिंग नहीं कराई जा सकती है। तो उसके लिए स्क्रैम जेट का इस्तेमाल किया जाएगा। यानी जब वो चंद्रमा की तरफ जाएगा तब होगा क्या, उसमें से जेट स्क्रैम जेट का इस्तेमाल किया जाएगा जो अपोजिट डायरेक्शन में बड़ी तेज़ी से आ, हम कह सकते हैं Rocket की तरह बाहर निकलेगा, जिससे उसकी स्पीड कम होगी। और वो सॉफ्ट लैंडिंग जब चंद्रमा की सतह पर होगी तब वहाँ से हम कह सकते हैं कि एक छोटी सी गाड़ी, यानी सत्ताईस किलो की छोटी सी गाड़ी, यानी जिसको हम कहते हैं रोवर, इसका नाम प्रज्ञान रखा गया है, तो ये रोवर बाहर निकलेगा। और इन तीनों चीज़ों की अगर हम खासियत देखें तो आर्बिटर में भी सोलर पैनल हैं, साथ ही साथ जो लैंडर होगा, जिसका नाम विक्रम साराभाई के नाम पर विक्रम लैंडर रखा गया है, उसमें भी सोलर पैनल होगा। साथ ही साथ प्रज्ञान की अगर हम बात करते हैं तो उसमें भी सोलर पैनल होगा। तो ये जब उतर जाएगा उसके बाद वहाँ चंद्रमा की सतह पर खोजबीन शुरू करेगा। और जो लैंडिंग होनी है उसके लिए हम कह सकते हैं कि लैंडिंग की तारीख छः या सात सितंबर रखी गई है। और छः सात सितंबर को जब यहाँ हम कह सकते हैं चंद्रमा की सतह पर वो लैंड करेगा तो वहाँ से तमाम जानकारियों को भारत भेजेगा।
जाहिर तौर पर Chandrayaan-2 को लेकर आपके मन में कई सवाल होंगे, लिहाजा हम आपको विस्तार से Chandrayaan-2 की पूरी जानकारी देने जा रहे हैं। ISRO ने पिछले महीने ही Chandrayaan-2 की लॉन्चिंग डेट के साथ ही इस mission का पूरा का पूरा ब्लूप्रिंट भी पेश किया था, जिसके मुताबिक पंद्रह जुलाई की देर रात करीब दो बजकर इक्यावन मिनट पर Chandrayaan-2 ISRO के सबसे ताकतवर rocket G S L V mark three से चांद का सफर शुरू करेगा। लॉन्च के बाद अगले सोलह दिनों में Chandrayaan-2 पृथ्वी के चारों तरफ पांच बार ऑर्बिट बदलेगा। इसके बाद छह सितंबर को Chandrayaan-2 की लैंडिंग चांद के दक्षिणी ध्रुव के पास होगी। इसके बाद रोवर चंद्रयान से अलग होकर एक सेंटीमीटर प्रति सेकंड की गति से करीब बीस दिनों तक चांद की सतह से डेटा इकट्ठा करेगा। भारत पूरे दस साल बाद चांद पर अपना mission भेज रहा है, इसीलिए Chandrayaan-2 पर सिर्फ भारत ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया की नजरें टिकी होंगी। इसमें हर भारतीय के लिए गर्व करने वाली एक बात यह भी है कि एक हजार करोड़ रुपए की लागत वाला Chandrayaan-2 पूरी तरह से स्वदेशी है, यानी मेड इन India है। और अब आपके मन में अगला सवाल यह होगा कि Chandrayaan-2 को कौन से काम सौंपे गए हैं, Chandrayaan-2 चांद की सतह पर उतरकर क्या करेगा? तो आपकी जानकारी के लिए बता दें कि चंद्रयान ये जांचेगा कि चांद पर भूकंप आते हैं या नहीं। चंद्रयान का रोवर चांद की सतह की रासायनिक जांच करेगा। Chandrayaan-2 चांद की सतह पर पानी और खनिजों का भी पता लगाएगा। आपने देख लिया कि Chandrayaan-2 क्या क्या करने वाला है और इस पर विस्तार से हमारी बड़ी कवरेज भी आप कल देखने वाले हैं। और अब खबरदार में आपको भारत के सबसे ताकतवर rocket G S L V mark three के बारे में बता देते हैं, जिसका Chandrayaan-2 mission में इस्तेमाल होगा। ISRO ने दुनिया के गिने चुने उन देशों की लिस्ट में भारत का नाम स्वर्ण अक्षरों से लिख दिया है जो चार हज़ार किलो वजनी सैटेलाइट्स को अंतरिक्ष में लॉन्च करने की काबिलियत रखते हैं। ग्यारह जुलाई को पांच बजकर अट्ठाईस मिनट पर भारत ने अपने सबसे ताकतवर और अब तक के सबसे भारी satellite launching vehicle G S L V mark three की कामयाब लॉन्चिंग की थी। जीएसएलवी मार्क थ्री अपनी पहली ही उड़ान में देश के सबसे भारी कम्युनिकेशन Satellite तीन हज़ार एक सौ छत्तीस किलो वजनी जी सैट उन्नीस को अंतरिक्ष में लेकर गया। जीएसएलवी मार्क थ्री की कामयाबी लॉन्चिंग ISRO के लिए मील का पत्थर साबित हुई। लेकिन जीएसएलवी मार्क थ्री की काबिलियत यही खत्म नहीं होती है।
जीएसएलवी मार्क थ्री कम ऊंचाई वाले धरती के ऑर्बिट तक आठ टन वजन ले जाने की ताकत रखता है। इसीलिए अंतरिक्ष में इंसान भेजने के mission में लगे ISRO के लिए जीएसएलवी मार्क थ्री बेहद महत्वपूर्ण साबित होने जा रहा है। जीएसएलवी मार्क थ्री की कामयाबी के साथ भारत रूस, अमेरिका और चीन के बाद ह्यूमन Space फ्लाइट प्रोग्राम वाला दुनिया का चौथा देश बनने के करीब पहुंच गया है। और इतना ही नहीं, जीएसएलवी मार्क थ्री को बनाने में ISRO ने पूरी तरह से स्वदेशी तकनीकी का सहारा लिया है। अपने भारी भरकम वजन और काबिलियत के दम पर जीएसएलवी मार्क थ्री ने ISRO से फैट बॉय की उपाधि हासिल कर ली है। जीएसएलवी मार्क थ्री Rocket की खासियत ISRO के Satellite लॉन्चिंग बिजनेस को कैसे चार चांद लगा देगी, चलिए अब इसके बारे में आपको जानकारी देते हैं।
Chandrayaan दो के लिए जिस Rocket का इस्तेमाल किया जा रहा है, जिस लॉन्चर का इस्तेमाल किया जा रहा है, वो है जीएसएलवी मार्क थ्री। उसका एक यहाँ पर मॉडल है, आप देख सकते हैं कि किस तरीके का ये Rocket होगा। चौवालीस मीटर की ऊंचाई है इस पूरे Rocket की और छह सौ चालीस टन इसका वजन है। और इसकी खास बात क्या है कि इसमें क्रायोजेनिक तकनीक का इस्तेमाल किया गया है। अब इस इसके अलग अलग हिस्सों की अगर हम बात करें, जो सबसे ऊपर वाला हिस्सा है जिसमें भारत का झंडा और अशोक की लाट आपको नज़र आ रही है, उस हिस्से की अगर हम बात करते हैं तो ये हिस्सा वो हिस्सा है जहां पर चंद्रयान दो को रखा गया है। और उसके नीचे की अगर हम बात करते हैं जहां पर ब्लैक और ग्रे कलर का हिस्सा नज़र आ रहा है, वो क्रायोजेनिक स्टेज कहलाती है। क्रायोजेनिक स्टेज यानी यहाँ पर लिक्विड ईंधन का इस्तेमाल किया जाता है, जिसमें खास तौर पर हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को आपस में मिलाया जाता है और जिससे काफ़ी ज़्यादा ताकत पैदा होती है। तो ये ईंधन एक स्पेशलाइज्ड चीज़ है जिसकी जानकारी सिर्फ दुनिया के इन्हें गिने देशों के पास है। और उसके नीचे की अगर हम बात करें तो जीएसएलवी मार्क थ्री जहाँ पर लिखा हुआ है वो लिक्विड स्टेज है और लिक्विड स्टेज में एक सौ दस टन लिक्विड ईंधन भरा गया है, यानी गैस बिल्कुल तरल अवस्था में इसमें भरी जाती है और उसको जब इग्नाइट किया जाता है तो बड़ी ताकत पैदा होती है। और दोनों हिस्से जो आपको दिखाई दे रहे हैं, दो बूस्टर, जिस पर एक तरफ इंडिया दूसरी तरफ ISRO लिखा हुआ है, अगर उसकी बात करें तो ये बूस्टर है और इसमें सॉलिड ईंधन भरा जाता है। दो सौ दो सौ टन के ईंधन का इस्तेमाल इसमें किया गया है। और सबसे पहली जो स्टेज होती है वो सॉलिड स्टेज होती है, यानी ये बूस्टर ऊपर ले जाएंगे और उसके बाद जब इनका ईंधन खत्म हो जाएगा तो उसके बाद लिक्विड स्टेज शुरू होगी, यानी जीएसएलवी मार्क थ्री जिस पर लिखा हुआ है वहाँ से लिक्विड ईंधन जलना शुरू होगा और फिर अंत में जो है क्रायोजेनिक स्टेज शुरू होगी। क्रायोजेनिक स्टेज इसलिए ज़रूरी है क्योंकि उसमें बहुत ताकत चाहिए और वो ताकत सिर्फ क्रायोजेनिक तकनीक के जरिए ही आ सकती है। इस वजह से हम निश्चित तौर पर कह सकते हैं कि भारत की ये ताकत है। और दूसरी सबसे बड़ी बात यह है, क्रायोजेनिक तकनीक का इस्तेमाल करके इस तरीके का चंद्रयान टू mission पूरा किया जा रहा है। कहीं ना कहीं भारत ने अपनी ताकत दिखाई है। दूसरी सबसे बड़ी बात यह है, जब क्रायोजेनिक की बात आती है तो दुनिया की राजनीति भी याद आती है, क्योंकि अमेरिका ने पूरी कोशिश की कि भारत को क्रायोजेनिक तकनीक ना मिले। जब रूस ने देने की कोशिश की तो रूस को भी रोका गया। अंत में भारत ने लगातार लगकर तमाम वैज्ञानिकों ने मिलकर क्रायोजेनिक तकनीक डेवलप की, जो स्वदेशी तकनीक है आज की तारीख में और जिसका नमूना है चंद्रयान दो की लॉन्चिंग।
कैमरामैन अनिल जायसवाल के साथ सिद्धार्थ, Shriharikota, आज तक।